दाल की ये वैरायटी आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी, लेकिन अगर आपने इसे एक बार बना ली तो आप इसे बार बार बनाओगे। आज हम pakora dal की बहुत ही बढ़िया रेसिपी देखेंगे जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। pakora dal बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने डेढ़ कप मूंग दाल ली है, जो पीली मूंग दाल आती है वही लेनी है। इसे मैंने अच्छे से धो लिया था और धोने के बाद चार घंटे के लिए इसे भिगो के रखा था। चार घंटे बाद इसमें से मैंने सारा पानी निकाल दिया है। अभी हम इसे पीस लेंगे, लेकिन इसे हम दो बैच में पीसेंगे। सबसे पहले एक मिक्सर जार लेना है और जो मूंग दाल है उसमें से आधी हम इसमें डाल देंगे। पहले ध्यान रहे, हमें सिर्फ आधी मूंग दाल पीसनी है, आधी को हम ऐसे ही रखेंगे और इसे हम बिना पानी डाले ही पीस लेंगे। इसे हमें दरदरा पीसना है और बहुत ही गाढ़ा रखना है। ये देखिए, बिल्कुल इस प्रकार से पीसना है। ये जो मिश्रण है वो पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इसी प्रकार गाढ़ा होना चाहिए। अभी हमने जो आधी मूंग दाल बचाई थी उसमें हम थोड़ा पानी डाल के इसे एकदम महीन पीस लेंगे। तो ये देखिए, इसे भी मैंने पीस लिया है। तो अभी आपको पता चल गया होगा कि हमने आधी मूंग दाल को थोड़ा दरदरा पीसा है और आधी को एकदम महीन पीसा है। अभी आप देखिए, ये जो हमने दरदरी मूंग दाल को पीसा है वो थोड़ा गाढ़ी रखी है और उसके बाद जिसे हमने महीन पीसा है उसे हमने थोड़ा पतला रखा है। अभी हम दाल बनाने की आगे की प्रोसेस करेंगे। अभी जिस मूंग दाल को हमने दरदरा पीसा है तो उसमें हम आगे की प्रोसेस करेंगे। वन टेबल स्पून इसमें बेसन मिलाएंगे। अब इसमें कटा हुआ प्याज मिलाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज का प्याज लिया जिसे एकदम बारीक काट लिया, तो इसमें से हम आधा ही डालेंगे, आधा प्याज को हम बचा के रखेंगे। अब इसमें वन टीस्पून हम अदरक मिलाएंगे, इसे मैंने कद्दूकस करके लिया है। साथ ही में दो कटी हुई हरी मिर्च है वो डाल देंगे। वन फोर्थ टीस्पून साबुत जीरा मिलाएंगे। अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच जितना हरा धनिया मिलाएंगे। स्वाद के अनुसार नमक मिला देना है। अभी सब कुछ हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अभी सब कुछ हमने मिला लिया है। अब इसमें हम दो टीस्पून गरम तेल मिलाएंगे। अभी तेल डालने के बाद भी इसे अच्छे से मिला लेना है। इसे हम दो मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे। अभी पकोड़ा बनाने के लिए मिश्रण तैयार है। तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है और उसके बाद गैस की आंच को मैंने मीडियम कर दी है। अभी हम तेल में पकोड़े बना लेंगे। तो यहाँ पे मैं पकोड़े की जो साइज़ है वो मीडियम रख रहा हूँ। बिल्कुल इसी प्रकार आपको उंगलियों से पकोड़े बना लेने हैं। अभी आप देखिए, ये थोड़ी देर में ऊपर आ गए हैं। बीच बीच में इसे हम चलाते जाएंगे और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसका जो कलर है वो हल्का सा बदल जाना चाहिए। ये जो पकौड़े हैं बाहर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहेंगे। बारिश के मौसम में ये जो pakora dal है वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये जो पकौड़े हैं उसे आप ऐसे भी सर्व कर सकते हो।
अभी आप देखिए पकौड़े पे हल्का सा कलर आ गया है, तो अब ये फ्राई होके तैयार है। इसे हम बाहर निकाल लेंगे। ये लीजिए, बहुत ही मज़ेदार पकौड़े तैयार हुए हैं। इसी प्रकार हम बाकी के पकौड़े तैयार कर लेंगे। अभी सभी पकौड़ों को मैंने तैयार कर लिया है। अब हम दाल की तैयारी करेंगे। एक पैन में हम वन टीस्पून घी लेंगे और इसी के साथ वन टीस्पून तेल लेना है। अभी तेल और घी को गर्म होने देंगे। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून राई मिलाएंगे। साथ ही में वन फोर्थ टीस्पून जीरा मिलाना है। वन एट टीस्पून मेथी दाना मिलाना है। वन फोर्थ टीस्पून हींग मिलाएंगे। उसके बाद चार से पाँच मीठे नीम के पत्ते वो डाल देंगे। इसे एक बार चला लेंगे। अब इसमें हमने जो आधा प्याज बचा के रखा था वो डाल देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते तो ये रेसिपी में प्याज को पूरी तरह से स्किप कर सकते हो। प्याज को हम नरम होने तक भून लेंगे। यहाँ पे जो मैंने क्वांटिटी बताई है वो चार लोगों के लिए है। अब इसमें हम वन टीस्पून कटा हुआ लहसुन मिलाएंगे। इसी के साथ वन टेबलस्पून कटा हुआ अदरक मिलाना है। दो हरी मिर्च है जिसे मैंने काट के लिया है। एक बार इन सबको चला लेंगे। अदरक और लहसुन का जो कच्चापन है वो चला जाना चाहिए। अभी अदरक और लहसुन को हमने अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें बाकी की सामग्री मिलाएंगे। एक छोटा सा टमाटर था जिसे भी मैंने मीडियम टुकड़ों में काट लिया है तो वो डाल देंगे। इसे भी एक बार अच्छे से चला लेंगे। अभी हमने जो दाल को महीन पीसा था वो डाल देंगे और ये कच्ची ही दाल है। इसे आपको तुरंत ही चला लेना है ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना पड़े। एक बार सब कुछ चलाने के बाद इसमें हम पानी मिलाएंगे। तो पहले हम थोड़ा पानी मिलाएंगे। अब इसमें हम ज़रूरत के अनुसार पानी मिलाएंगे और पानी इसमें थोड़ा ज़्यादा ही जाएगा क्योंकि ये जो दाल है जैसे जैसे पकती जाएगी वो गाढ़ी होती जाएगी। अभी सब कुछ अच्छी तरह से मिला लेना है। गैस की आंच को मीडियम रखेंगे। दाल को हमें अच्छे से पकाना है क्योंकि इसमें हमने जो दाल ली है वो कच्ची है। अब इसमें सारे मसाले करेंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर मिलाना है। दो टीस्पून धनिया जीरा पाउडर मिलाएंगे। वन फोर्थ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर मिलाना है और वन फोर्थ टी स्पून इसमें हम आमचूर पाउडर मिलाएंगे। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आखिर में आप नींबू का रस भी डाल सकते हो। स्वाद के अनुसार नमक मिला देना है। अभी मसालों को भी हम दाल के साथ अच्छे से मिला लेंगे।
अब हम दाल को अच्छे से उबलने देंगे। इसे उबलने में आठ से दस मिनट आराम से हो जाएगी। अभी मुझे इसमें पानी डालने की ज़रूरत लग रही है तो मैं इसमें फिर से पानी डाल रहा हूँ, लेकिन अब मैं गर्म पानी डाल रहा हूँ। तो आपको ये दाल में बार बार पानी नहीं डालना है और अगर ज़रूरत पड़ती है तो आपको गर्म पानी डालना है। सब कुछ फिर से मिला लेंगे। अभी हम पैन को ढक देंगे और दाल को अच्छे से पका लेंगे। अभी सात से आठ मिनट हो गई है, इसे हम चेक कर लेंगे। और बीच बीच में मैंने इसे चला लिया था। ये देखिए, दाल बहुत ही बढ़िया पक गई है। अभी इसी स्टेज पे हम इसमें पकोड़े मिलाएंगे। पकोड़े आपको तभी मिलाने हैं जब आपको दाल सर्व करनी हो, या तो उसके दस मिनट पहले मिलाने हैं। आप देख सकते हो दाल बहुत ही बढ़िया दिख रही है, लेकिन अभी भी इसमें हम एक तड़का लगाएंगे, इससे उसका जो स्वाद है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। पकोड़ा डालने के बाद दाल को हम सिर्फ दो मिनट के लिए उबालेंगे और गैस की आंच को धीमा रखेंगे। थोड़ा हरा धनिया डाल देना है और साथ ही में थोड़ी कसूरी मेथी डालेंगे। आखिर में इसमें हम गरम मसाला मिलाएंगे। सब कुछ फिर से मिला लेंगे। ये देखिए, एकदम बढ़िया pakode wali dal तैयार है। अभी दाल तैयार है, हम तड़का लगाएंगे। तड़का पैन में वन टीस्पून हम घी लेंगे। घी को एक बार अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें हाफ टी स्पून जीरा मिलाएंगे। पाँच से छः कड़ी पत्ते मिलाएंगे। इसी के साथ तीन सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। वन फोर टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालना है और साथ ही में वन फोर टी स्पून कसूरी मेथी मिलाएंगे। गैस की आंच को मैंने बंद कर दिया है ताकि जो तड़का है वो जल ना जाए। इसे तुरंत ही हम मिला लेंगे। अभी तड़के को हम दाल के ऊपर डाल देंगे। ऊपर से फिर से थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे। ये लीजिए, एकदम बढ़िया तड़के वाली pakora dal तैयार है। तो पकोड़ा कड़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार आप pakora dal बनाइए, इसके भी आप दीवाने हो जाओगे। अगर आपको pakora dal की ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को Like करके कमेंट जरूर कीजिए। अगर आपको अच्छी नहीं लगी है तो वीडियो को डिसलाइक करके भी कमेंट कर सकते हो।